दोस्तों, IND ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से मध्यप्रदेश कर्रेंट अफेयर्स और अन्य महत्वपूर्ण खबरों को एक साथ सम्मिलित करते हुए कवर कराया जाएगा। इसी के साथ साथ जैसे कि आप इमेज में देख रहे हैं, खाली पदों के लिए सामूहिक हड़ताल शुरू। बिल्कुल बहुत बड़ी खबर है ये, कहेंगे वैकेंसी के लिए अपने लिए, क्योंकि अगर यहाँ से कहीं अधिकारी भी अगर हड़ताल करते हैं तो सरकार पर एक दबाव फिर से पड़ता हुआ दिख रहा है। ठीक है, अभी मैंने अपने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि चौदह अक्टूबर की डेट बहुत इंपॉर्टेंट है कि चौदह अक्टूबर को क्या फैसला आता है कोर्ट का, क्योंकि सरकार ने अभी तक इस ओबीसी आरक्षण के लिए जवाब नहीं दिया है। ठीक, लेकिन ये जो न्यूज़ आई है कि खाली पदों के लिए सामूहिक हड़ताल, अभी लगभग चार सौ पद तहसीलदार और नायब तहसीलदार के मिला के खाली हैं और कहीं ना कहीं उनको मानसिक दबाव डाला जा रहा है काम करने के लिए, तो उसको मद्देनजर रखते हुए उन्होंने ये सामूहिक हड़ताल शुरू कर दी है। और अधिकारियों के द्वारा अगर सामूहिक हड़ताल की जा रही है तो राज्य सरकार पर यह दबाव फिर से पड़ने वाला है। तो ये वैकेंसी लाने के लिए बहुत सार्थक सिद्ध हो सकता है। तो चलिए देर ना करते हुए न्यूज़ पे बात करते हैं। ये देखिए, तीन दिन अवकाश पर रहेंगे नायब तहसीलदार और तहसीलदार। न्यूज़ आपको एक बार बता देते हैं, नायब तहसीलदार और तहसीलदार गुरुवार से, आज से यानी तेरह अक्टूबर तक सामूहिक अवकाश पर रहेंगे। इसके कारण जो भी आपके काम है वो सब लंबित हो जाएंगे। इसके बाद बात करते हैं, आम नागरिक और किसानों को परेशान होना पड़ेगा। लेकिन मुद्दे की बात क्या है यहाँ पे कि संघ का कहना है कि खाली पदों को नहीं भरा जा रहा है, इसलिए विभाग में अधिकारी और कर्मचारियों की कमी है। अब देखना यहाँ पे खाली पदों को नहीं भरा जा रहा है। जब ये जब तुम वैकेंसी नहीं दोगे, है ना, उल फजूल की नौटंकी करते रहोगे तो कहाँ से खाली पद भरे जाएंगे। और संसाधनों की कमी भी है। इसके बावजूद राजस्व विभाग में ऑनलाइन आवेदनों का निराकरण समय सीमा में करने की बाध्यता भी इन्होंने निश्चित कर दी। इससे काम पर मानसिक दबाव पड़ रहा है लोगों पर। तो संघ ने चेतावनी दी है, तेरह अक्टूबर की शाम तक मांगों पर सकारात्मक निर्णय नहीं लिया तो चौदह से सामूहिक हड़ताल पर जाएंगे। मध्यप्रदेश राजस्व अधिकारी संघ के अध्यक्ष नरेंद्र सिंह ठाकुर का कहना है कि प्रदेश में एक हज़ार तहसीलदार और नायब तहसीलदार हैं। वहीं अभी भी तहसीलदारों के साढ़े तीन सौ से अधिक पद खाली हैं। अगर तहसीलदार नहीं भरे जा रहे तो नायब तहसीलदार का प्रमोशन किया जाएगा। नायब तहसीलदार का प्रमोशन किया जाता है तो ये पद तो खाली होंगे कहीं ना कहीं। तो अभी भी तीन सौ से चार सौ पद केवल और केवल नायब तहसीलदार के खाली हम कह सकते हैं अभी मध्य प्रदेश में हैं, लेकिन वैकेंसी ना आने के कारण ये कहीं ना कहीं अटके हैं। तो सिर्फ यही बात मैं कहना चाहता हूँ कि अभी अपनी जो तैयारी है उसको कंटिन्यू रखें, क्योंकि न्यूज़ का वेट नहीं करें, क्योंकि लगातार दबाव कहीं ना कहीं से सरकार से डाला जा रहा है, छात्रों के द्वारा डाला जा रहा है, कोर्ट के द्वारा भी अभी दबाव हो सकता है चौदह अक्टूबर को, क्योंकि जैसे छत्तीसगढ़ का निर्णय आया और कहीं ना कहीं अधिकारियों के द्वारा भी ये दबाव आप देखने को मिल रहा है। तो चलिए अपनी न्यूज़ की शुरुआत करते हैं करंट अफेयर के साथ। मध्य प्रदेश के करंट अफेयर से जुड़ी हुई बातें सबसे पहले करते हैं। मध्य प्रदेश से सबसे बड़ी बड़ी न्यूज़ जो है वो अठारह अक्टूबर को होने वाला इंदौर में मैग्निफिसेंट निवेशक सम्मेलन है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये किसी ना किसी पेपर में आप देखेंगे। क्यों? क्योंकि कमलनाथ ने अभी ये चीज़ बोली है कि जिस तरह सभी व्यक्ति, जो भी व्यक्ति होते हैं उनके जूतों का साइज एक जैसा नहीं होता है। उसी तरह सभी उद्योगों के लिए, चाहे वो भारी उद्योग हो, चाहे वो आपके सोने का उद्योग हो, और सोने का उद्योगों के लिए दवाई की जो निवेश की पॉलिसी होगी वो एक जैसी नहीं हो सकती। तो इनका कहना यह है कि जैसे जूतों की साइज सभी का एक जैसा नहीं होता, उसी तरह हर उद्योग के लिए अलग अलग पॉलिसी निश्चित की जाए। तो इस प्रकार से इन्होंने दस पॉलिसियाँ कुछ बनाई हैं, उसकी ये घोषणा करेंगे अठारह अक्टूबर को। तो ये जो मैग्निफिसेंट एमपी है, द पावर ऑफ ट्रस्ट, इसको याद रखना ये कहाँ हुआ है। पहली क्वेश्चन यहाँ से ये बनेगा कि कहाँ हुआ है, ठीक है, तो इंदौर। और कब होगा ये, अठारह अक्टूबर को। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, निवेशकों को मध्य प्रदेश की तरफ रुझाना, मतलब कि मध्य प्रदेश में निवेश और बढ़ाना। और इसके लिए क्या कर रहे हैं, सभी के लिए पॉलिसियां अलग बना रहे हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं। एक सेकंड इसको इरेज कर देता हूँ। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं। जैसे कल आज आपने देखा, यहाँ भी देखिए मैंने जैसे मध्य प्रदेश की कोई भी साइट खोलता हूँ तो वहाँ से न्यूज़ लेता हूँ, तो वहाँ भी देखिए इस प्रकार की चर्चा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला मैग्निफिसेंट एमपी। ये जो इन्वेस्टमेंट समिट है, हम कहेंगे ये समिट आपके लिए बहुत इन्वेस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। एटीन्थ डेट याद रखना, अठारह तारीख जब आएगी तब एक बार और मैं रिवीजन करा दूंगा। अठारह अक्टूबर और इंदौर, दो चीज़ें आपको याद रखनी है। इसके बाद बात करते हैं विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस की, कब मनाया जाएगा, दस अक्टूबर को। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस पर 10 अक्टूबर को राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के राज्य कार्यालय में दोपहर तीन बजे से सेमिनार का आयोजन किया जाएगा। ठीक है, तो अब ये सिर्फ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे क्या है, और इस वर्ष इसकी विषय वस्तु भी अपन को याद रखनी है। तो विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है, दस अक्टूबर को। एक क्वेश्चन यहाँ से ये बन सकता है। विषय वस्तु बहुत ही कम पूछी जाती है, लेकिन तब भी आप एक नज़र अपने दिमाग में रखें। आत्महत्या की रोकथाम हेतु मिलजुल कर कार्य करें, आत्महत्या की रोकथाम हेतु मिलजुल कर कार्य करें। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं, मध्य प्रदेश से रिलेटेड है विश्व दृष्टि दोष दिवस। अभी हमने आपको बताया मानसिक स्वास्थ्य दिवस, इसी तरह विश्व दृष्टि दिवस 10 अक्टूबर को ही मनाया जाता है। इसकी डिटेल की अगर बात कर ले, लक्षण कैसे कैसे आपको दिखे कि अगर दृष्टि दोष आंखों की असामान्य बनावट के कारण होता है, अधिक समय तक लगातार पुस्तक या वीडियो स्क्रीन देखने से दृष्टि दोष होने की संभावना बढ़ जाती है। यदि आप नज़दीक या दूर की वस्तु को सही तरह से देख पाने में असमर्थ हैं, जैसा कि ब्लैक बोर्ड, धुंधली दृष्टि, नज़दीक का काम करते समय सिरदर्द की शिकायत, बच्चों द्वारा पढ़ाई में रुचि न होना, तो इस तरह के अगर आपको लक्षण देखते हैं तो कहीं ना कहीं आप दृष्टि दृष्टि दोष से पीड़ित हैं। तो सिर्फ यहाँ पे एक पॉइंट आपको याद रखना है कि 10 अक्टूबर को दो दिवस मनाए जाते हैं। ये दोनों दिवस मैंने अभी आपको डिस्कस के साथ बता दिए। नेक्स्ट न्यूज़ की बात करते हैं, मध्य प्रदेश से रिलेटेड है। पंडित जसराज, जैसे कि कुछ दिन पहले ये चर्चा में थे और क्यों थे ये भी मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ पंडित जसराज जी के बारे में। इनको भारत रत्न देने की मांग की जा रही है। अब भारत रत्न देने की बात क्यों की जा रही है, क्योंकि अभी IAU इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने, चलिए डिटेल में बता ही देता हूँ आपको। इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन IAU ने मंगल और बृहस्पति, दो ग्रह होते हैं, मंगल और बृहस्पति जो के बीच एक ग्रह माइनर प्लेनेट का नामकरण भारतीय शास्त्रीय संगीत के नक्षत्र पंडित जसराज के नाम पर किए जाने की घोषणा की है। इससे उत्साहित होकर इंदौर के शिष्यों ने पंडित जी को भारत रत्न दिए जाने की मांग की है। ठीक है, तो मतलब कि एक ग्रह का नाम जब इनके नाम पर रखा जाए तो बहुत बड़ी उपलब्धि है। पहले पहले हम कहेंगे शास्त्रीय हैं, ठीक है, बहुत बड़ी उपलब्धि है इनके लिए और भारत के लिए भी, क्योंकि ये पहले शास्त्री हैं जिनके नाम पर किसी ग्रह का नाम रखा जा रहा है। तो इनको भारत रत्न देने की शुरुआत भी इंदौर से ही इस मुहिम की शुरुआत की गई है। चलिए, तो ये तो थी मध्य प्रदेश की न्यूज़। अब चलते हैं अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय न्यूज़ की तरफ। अंतर्राष्ट्रीय न्यूज़ की अगर बात करें तो चीन के राष्ट्रपति कौन है? शी जिनपिंग, जिनको आप बहुत बखूबी जानते हैं। और इनकी कोई भी यात्रा अगर भारत होती है तो बहुत मुद्दा ही बन जाता है एक प्रकार से। तो 11 से 12 अक्टूबर ये भारत के दौरे पर है। चीन के न्यूज़ बताते हैं आपको। और कहाँ ये मीटिंग होगी, द्विपक्षीय वार्ता होगी। द्विपक्षीय का मतलब आप समझते हैं, द्विपक्षीय का मतलब होता है कि दो तरफ, एक तो उधर से और अपने भारत के प्रधानमंत्री, अगर उधर से राष्ट्रपति हैं तो भारत के प्रधानमंत्री अपनी ये मीटिंग करेंगे। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग पीएम नरेंद्र मोदी के साथ दूसरी अनौपचारिक शिखर वार्ता के लिए शुक्रवार को भारत आएंगे। 11 और 12 अक्टूबर को तमिलनाडु के महाबलीपुरम में दोनों नेताओं के बीच द्विपक्षीय, क्षेत्रीय व अंतर्राष्ट्रीय मसलों पर मंत्रणा होगी। अब द्विपक्षीय का मतलब समझ लीजिए, मतलब दोनों पक्षों की सहमति। इधर से अगर विदेश मंत्री हैं तो इधर से ही विदेश मंत्री लेंगे, तो दोनों पक्षों की सहमति के बाद द्विपक्षीय वार्ता हो रही है ये। और ये 11 से 12 अक्टूबर कहाँ होगी, ये याद रखना है, महाबलीपुरम, तमिलनाडु के महाबलीपुरम में ये वार्ता होने वाली है। तो दो चीज़ें इसमें याद है कि कब आए थे, इनका दौरा भारत कब रहा था, तो 11 से 12 अक्टूबर को रहा था। और कहाँ पे ये आयोजन हो रहा है, तमिलनाडु के महाबलीपुरम में। कौन है, चीन के राष्ट्रपति का नाम क्या है, शी जिनपिंग। चलिए इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। कुछ खेल से रिलेटेड न्यूज़ है, उनको लेके चलते हैं अपन। मिताली के, जो अपने मिताली जी हैं, जो अपनी क्या कहेंगे कि महिला क्रिकेटर हैं और कप्तान भी हैं भारतीय क्रिकेट टीम की, भारतीय महिला क्रिकेट टीम की। इनके अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में, वनडे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में बीस, दो दशक यानी 20 साल पूरे हो चुके हैं और यह उपलब्धि हासिल करने वाली दुनिया की पहली महिला बन गई है ये। 20 साल तक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अपनी दावेदारी पेश करने वाली दुनिया की पहली महिला कौन है, मिताली राज। और इन भारतीय टीम की, भारतीय महिला टीम की एक कप्तान भी हैं। ठीक है, सिर्फ यही न्यूज़ याद रखनी है, बाकी कोई भी न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की बात करते हैं। खेल से रिलेटेड है कि ऑस्ट्रेलिया की महिला टीम ने लगातार 18वां वनडे जीता, ऐसा करने वाली दुनिया की, देखिए शब्द लिखा है लगातार 18 वनडे, कहने का मतलब क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है कि उस महिला टीम का नाम बताइए जिसने लगातार 18 वनडे मैच जीते हैं लगातार, ऐसा करने वाली दुनिया की पहली टीम बन गई। या ऑस्ट्रेलिया ने, ऑस्ट्रेलिया की महिला टीम ने लगातार कितने मैच जीतकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है, इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है। तो 18 वनडे जीतने वाली, लगातार 18 वनडे जीतने वाली दुनिया की पहली टीम कौन सी हो गई, ऑस्ट्रेलिया हो गई, वो भी महिलाओं में। दो न्यूज़ हो गई। तीसरी न्यूज़ की बात करते हैं, ये भी खेल से रिलेटेड है कि 4 साल का इनको डोपिंग टेस्ट में ये फेल हो गई हैं, तो इनको 4 साल का प्रतिबंध लग गया। इनका नाम है निर्मला, ट्रैक एंड फील्ड की खिलाड़ी हैं ये निर्मला।
निर्मला श्योराण, श्योराण, ठीक है। तो ये ट्रैक एंड फील्ड की खिलाड़ी हैं। न्यूज़ हम आपको बता देते हैं। ट्रैक एंड फील्ड के डोपिंग मामले को नियंत्रित करने वाली संस्था एथलेटिक इंटीग्रिटी यूनिट AIU ने भारतीय फर्राटा धावक निर्मला श्योराण से एशियन चैंपियनशिप के उनके दो स्वर्ण पदक छीनते हुए उन पर चार साल का प्रतिबंध लगा दिया। कितने साल का प्रतिबंध लग गया? चार साल का। AIU ने निर्मला को जून 2018 में घरेलू स्पर्धा में स्टेरॉइड ड्रोस्टानोलोन और मेटोनोलोन के इस्तेमाल का दोषी पाया था। ये दो प्रकार की दवाइयां थी, इनके इस्तेमाल किया था और दोषी पाया गया था, ठीक है। AIU के मुताबिक इस भारतीय एथलीट के खून के नमूने में गड़बड़ी पाई गई थी। तो इस तरह से इन पर ट्रैक एंड फील्ड की खिलाड़ी है। दो चीज़ें यहाँ पे याद रखनी है कि किस टीम की खिलाड़ी हैं, track and track and field की खिलाड़ी हैं ये। और कितने साल का इन पर प्रतिबंध लगा? चार साल का। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की बात करते हैं। गुजरात से दिल्ली तक बनेगी green wall of India. Green wall of India कहाँ से कहाँ तक बनेगी? पहला क्वेश्चन, और क्या बनेगी? Green wall of India Gujarat से दिल्ली तक। इस तरह से याद रख सकते हैं। अभी अपने राष्ट्र प्रधानमंत्री कौन है, कहाँ से गए थे? गुजरात से दिल्ली तक का सफ़र ग्रीन वॉल ऑफ इंडिया के द्वारा। इस तरह से आप याद रख सकते हैं। कितनी लंबाई इसकी कितनी है? लंबाई अगर हम आपको बता दें तो 1400 किलोमीटर है, आपके सामने सब कुछ लिखा हुआ है। और चौड़ाई कितनी होगी? पाँच किलोमीटर, ठीक है। तो 1405। न्यूज़ पढ़ते हैं। केंद्र सरकार ने देश में पर्यावरण के संरक्षण, अब आपसे पूछ सकता है कि ग्रीन वॉल ऑफ इंडिया किस लिए इंपॉर्टेंट है, तो ग्रीन आप समझ पा रहे हो, तो पर्यावरण के संरक्षण और हरित क्षेत्र को बढ़ाने के लिए 1400 किलोमीटर लंबी ग्रीन वॉल यानी हरी दीवार तैयार करने का फैसला किया है। और ये कहाँ से कॉन्सेप्ट लिया गया है? अफ्रीका में सेनेगल से जिबूती तक बनी हरित पट्टी की तर्ज पर गुजरात से। तो ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आपसे पूछ सकता है? सेनेगल से जिबूती। अभी सेनेगल से जिबूती अपने राष्ट्रपति भी गए थे यात्रा पर, बता सकता है कोई कमेंट बॉक्स में कि किस तारीख को गए थे ये? सेनेगल से जिबूती तक ये हरित पट्टी बनी है, वहीं से कॉन्सेप्ट आया है और उसी कॉन्सेप्ट पर गुजरात से लेकर दिल्ली तक 1400 किलोमीटर लंबी और 5 किलोमीटर चौड़ी हरित पट्टी का निर्माण किया जाएगा। दिल्ली हरियाणा सीमा तक ग्रीन वॉल ऑफ इंडिया को विकसित किया जाएगा, जिसकी लंबाई 1400 किलोमीटर होगी, जबकि यह चौड़ाई 5 किलोमीटर चौड़ी होगी। अफ्रीका में क्लाइमेट चेंज और बढ़ते रेगिस्तान से निपटने के लिए हरित पट्टी को तैयार किया गया था। इसे great green wall of Sahara भी कहा जाता है, ठीक है। लेकिन इंडिया को क्या कहा जाएगा? ग्रीन वॉल ऑफ इंडिया, जबकि great green wall of Sahara Africa में है, सेनेगल से लेकर जिबूती तक। चलिए, तो ये थी ये थी अपनी आज की न्यूज़। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा और हमारा प्रयास कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। IND ACADEMY विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी हिंदी माध्यम में करा रही है, तो आप लोग IND ACADEMY के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके अपनी तैयारी को और भी बेहतर कर सकते हैं। IND ACADEMY के टेलीग्राम ग्रुप, इंस्टाग्राम, फेसबुक ग्रुप से जुड़ने के लिए नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। Thank you for watching, have a good day.